अस्सलामुअलैकुम दोस्तों तो मैं अनीस शारिफ कुरैशी आज आपके सामने बहुत ही इम्पोर्टेंट टॉपिक पे बात करने आया हूँ। भाई थोड़ा कैमरा सही से पकड़ो, एकदम दिखना चाहिए आदमी कुछ बोल रहा था, आला लगना चाहिए। सॉरी फॉर दिस, पर चलता रहता, मार्केट हिलाता रहता हूँ मैं। तो सबसे पहली बात भाई, आज मैं टॉपिक ऐसा लेके आया हूँ, टॉपिक बहुत ही इम्पोर्टेंट है। इम्पोर्टेंट टॉपिक क्या है कि आज समझ लो अगर मेरी बहन है या बेटी है और अगर वो उसकी शादी की उम्र हो गई है तो India में क्या चलन है मालूम? India में बहुत सारे स्टेट्स में, अब स्टेट्स का नाम नहीं लेने वाला मैं कि इधर ये होता है वो होता है, मैं किसकी कोई स्टेट्स की बदनामी नहीं करने वाला, कोई मज़हब की कोई कौम की बदनामी मकसद नहीं है। मकसद सिर्फ एक है कि ये नया भारत जो है ना, हम कहते हैं नया भारत, तो नए भारत के नए लोग आज भी पुराने रस्म व रिवाज पे बिलीव कर रहे हैं। पुराना रस्म व रिवाज क्या है कि भाई समाज में अगर मेरे काका के बेटे ने उसकी बहन को एक फोर व्हीलर दी है शादी में, तो अगर मैं समझ लो कि गरीब आदमी हूँ, जो मैं मैं दिन का पाँच सौ रुपया कमा के मेरा घर चलाता हूँ, पाँच सौ रुपया कमा के दिन का घर चलाता हूँ और मेरे पास असबाब नहीं है, मेरे पास आ, पैसे नहीं है कि मैं मेरी बहन की शादी में बहुत बड़ा खर्चा करूँ या मेरे जो आ, क्या बोले बहन के हस्बैंड को एक मोटरसाइकिल लेकर दूं और उसके घर पे दहेज दूं, ये मेरी हैसियत नहीं है। तो भी समाज क्या कहेगा, लोग क्या कहेंगे, उसके चक्कर में उसके चक्कर में मैं यानी जिसकी बहन है, जिसकी बेटी, उसको क्या करना पड़ रहा है मालूम? क्या करना पड़ रहा है? अफसोस व अफसोस, इंटरेस्ट पे, सूद पे पैसा लेना पड़ रहा है और लोगों के अंदर वाहवाही करवाने के चक्कर में, हाँ, ये गुने के काम में हम गिर रहे हैं। और क्या हो रहा है, जब अर्निंग नहीं है, यानी एक आदमी तो होता है कि उसके पास पैसा कमाने का ज़रिया है और एट the moment उसके पास कुछ ही नहीं है तो सूद पे पैसा उठाया और दे दिया, वो बात तो समझ आती है कि भाई के पास अर्निंग के सोर्स बहुत बड़े हैं, अभी नहीं है फ़िलहाल, अभी ज़रूरत पे उसने क्या इंटरेस्ट पे पैसे उठा के दे दिए, वो बात तो दिमाग में समझ आती है। बट अब आदमी का रोज़ का कमाना कितना है, पाँच सौ रुपया, हज़ार रुपया कमाना है, पाँच सौ रुपया ही कमाता है, रोज़ का पाँच सौ रुपया कमा रहा है, बट समाज के चक्कर में, लोग क्या कहेंगे ये चक्कर में उसने पैसा उठाकर अपनी बहन की या बेटी की शादी करी। और आज का माहौल, आज के अंदर क्या है, तकलीफ़ में है कि भाई वो ब्याज वालों के फ़ोन आते जिन्होंने ब्याज पे पैसे, भाई क्या है भाई महीने का ब्याज नहीं पहुंचाया और ये सब चक्कर में है। यानी कहने का मतलब क्या है, मैं यही कहना चाहता हूँ कि भाई साहब इसको भाई थोड़ा ऐसा पकड़ो ना, ये ऐसे पकड़ो, क्योंकि वो माइक नीचे आता है ना, माइक आपका ये उंगली हटा दो, माइक नीचे आता है ना तो वो क्या होता है, आवाज़ क्लियर नहीं जाएगी।
तो ऐसा कहने का मतलब है कि भाई क्या हो रहा है मार्केट में, मेरा फ्लो टूट जाता है पर वांदा नहीं, मैं दूंगा क्योंकि मेरे को देने का है। ये टॉपिक बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक है और दूंगा मैं। क्या दूंगा कि अर्निंग का सोर्स नहीं है और समाज क्या कहेंगे, समाज में क्या बवाल होगी, ये चक्कर में हमने ब्याज पे पैसा लेकर दिया और अगले को मोटरसाइकिल दी, अगला राजी खुश हो गया, इज्जत गांव में वाह वाह, अरे फलाने ने अपनी बेटी को बुलेट दी, फलाने ने इतना दहेज में ये दे दिया। पर क्या है कि भाई अपने पास हैसियत ही नहीं है हमारी, वो कुछ है ही नहीं हमारे पास, पर हमने क्या किया, ब्याज पे लेकर दिया। तो ये क्यों हो रहा है नए भारत में, ये क्यों हो रहा है? हाँ, नया भारत ये है, नए भारत के लोगों को तो ये रस्म रिवाज ख़त्म करना चाहिए। हाँ, नए भारत में ये लोगों को रस्म रिवाज ये ख़त्म करना चाहिए कि ये रस्म रिवाज जो हमारी हैसियत है। अरे भैया, अल्लाह के नबी ने सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कितनी सादी शादी सादी शादी करके बताई, एकदम नॉमिनल, एकदम कितना भाई शरबत पे या क्या है, कुछ है नहीं तो भी हो गई शादी, निकाह हो गया। मैं ये नहीं कह रहा कि भाई अगर हमारे पास पैसा है तो मत करो, पैसा है तो करो, पैसा है तो खूब करो। जब और हमारे पास पैसा नहीं है तब हम वैसे ही करें। अल्लाह के नबी ने ज़िंदगी जीने का तरीका बताकर गए हैं, कैसा ज़िंदगी जीना है। अगर गरीब है तो कैसी ज़िंदगी गुजारनी है और अगर अमीर हो तो कैसी ज़िंदगी गुजारनी है। तो ये हमारी नॉलेज की कमी, हमारी दीन ना सीखने की कमी की वजह से आज हम ये सब हालात में हैं। हाँ, ये सब देखो, ये तो मुसलमानों के लिए किया, और भगवान राम ने क्या सी चीज़ें बताई वो आपको मालूम, मुझे इतना नहीं मालूम क्योंकि I am not a follower of Hinduism. मुझे इस्लाम के बारे में जितना पता है मैं आपको बता रहा हूँ। पर भगवान राम ने भी सिंपल शादी करने के लिए ही कहा होगा, क्योंकि हाँ ये सब चीज़ें मैं बता रहा हूँ। तो जितनी सिंपल शादियाँ हो उतना अच्छा है। हाँ, अगर हमने हमारे पास पैसा, हमारे बाप दादा का पैसा और हमने खुद ने कमाया, हार्ड अर्न मनी है और हम लगाना चाहते और देना चाहते तो बहुत बहुत ही अच्छी बात है। बट अगर हमारे पास कुछ भी नहीं है और हम खुद पे ब्याज पे लेकर और परेशानी में आना चाहते तो भाई मत करो, मत करो। हमारे पास ऐसे केसेस आ रहे हैं और अक्सर अक्सर कहाँ पर है, क्या बोलूँ अभी स्टेट्स का नाम लेने में मेरे को नहीं, पर आप पहचान गए होगे कौन से स्टेट्स होते हैं। और स्टेट्स क्या, ऑल ओवर India में यही हाल है, ऑल ओवर India में ये हाल है। भाई समाज में वाहवाही कराने के लिए लोग क्या कर रहे, पैसा लोन पर ले रहे, ब्याज पर ले रहे और क्या कर रहे, वाहवाही, मेरी वाहवाही हो जाए कि भाई फलाना आदमी ने इतनी बड़ी शादी करी थी। और भाई आदमी से पूछो तो क्या है, दस लाख रुपया कर्जा, बीस लाख रुपया कर्जा, कर्जे को खड्डों में घुसा हुआ है, पर वाहवाही कराना। तो ये ये वाहवाही किस काम की? अगर मैं बोलूँ, अगर गंदी वल्गर लैंग्वेज में बोलूँ तो ये घंटा ये फ़ायदा तुम्हारा। मैं तो बहुत गंदा आदमी हूँ भाई, मैं तो बोल देता हूँ, मेरे को कोई फ़र्क नहीं पड़ता। हाँ कि भाई तू वल्गरल यूज़ कर रहा है, कुछ भी कर रहा है, पर ये क्या है, कोई मतलब ही नहीं है तुम्हारा ऐसी शादियों का। हाँ करोड़ों रुपए लगा रहे शादी में, और अगर मैं आज बोल दूँ कि भाई फलाना आदमी का ज़रूरत है तो मैं बोलूँगा पाँच हज़ार रुपये करवा देना भाई, ज़रा बहुत गरीब आदमी है, करने का क्या। अरे अनीस यार, आजकल धंधा सिलो है, बहुत मार्केट सिलो है, पैसे कहाँ रहते हैं। और करोड़ रुपए शादी में लगाना और आईफोन 16 प्रो मैक्स लेना तुरंत यूं चल नहीं ले लेते, बहुत पैसा अपने पास, करने का क्या, आला दर्जे वाले आदमी अपने। तो ये टाइम पे हिंदुस्तान में यही हो रहा है ना। तो प्लीज़ मैं रिक्वेस्ट करता हूँ, हाथ जोड़ता हूँ, विनती करता हूँ भाई, क्या करने का क्या, लिव अ सिंपल लाइफ, जितनी हैसियत है उतनी वैसा जियो। हाँ, अब ऐसा ये वीडियो इसलिए बनाया क्योंकि हमारे सामने एक केस आया है इस रिगार्डिंग में कि ये सब हो रहा है। हमने हमारी बहन की शादी में इतना पैसा उदा का सूद पे, ब्याज पे लेकर हमने हमारी बहन की शादी करवाई और अब हम तकलीफ़ में हैं। तो इसके लिए मैं आपसे एक रिक्वेस्ट करता हूँ, ये बारकोड मैंने यहाँ दे दिया है, प्लीज़ आप उसको स्कैन करके सदका, लिल्ला, ज़कात का रकम से आप मदद कर सकते हो। तो प्लीज़ जितना भी हो सके आप मदद करो। अगर आप मुझे कांटेक्ट करो, मेरा नंबर है double seven double seven nine triple six four zero, यानी पहले चार चार बार सात है, नौ है, फिर ट्रिपल सिक्स है, फोर ज़ीरो लास्ट में। तो आप मुझे कांटेक्ट करो, मैं आपको डायरेक्ट मिला दूंगा वो आदमी से। मिलो उससे, उसके हालात समझो, गरीब आदमी है भाई, उसकी मदद हो जाए। नादानी में हुआ कदम क्या है, नादानी में लिया गया कदम है। हाँ, और नादानी नहीं, आदमी को किसी ने वादे किए थे पैसे देने के और लास्ट मोमेंट में फिर गया, तो करने का क्या, तो आदमी कुछ भी करेगा ना, क्या करेगा, यही लेगा ब्याज पे पैसा लेके मार्केट हिलाएगा और उसकी खुद की मार्केट हिल गई आज के डेट में। तो प्लीज़ ये बारकोड है, ज़कात का, लिल्ला का, सदका का, जो भी हो आन दो। हमने मुफ्ती से बात कर ली है, ज़कात का मुस्तहिक है, जितना भी पैसा आप ज़कात का देना चाहो दे सकते हो। अच्छा खासा अमाउंट है, उसको पे करना है। मार्केट में ब्याज ले रहे लोग फुल एकदम दबा कर। आ, मुझे कांटेक्ट करो, मिलाता हूँ आदमी से। बाकी अपने ऐसा रहेगा ना, अगर आप बोलते हैं यार फ्रॉड है ऐसा है, तो फ्रॉड व्रीड कुछ ही नहीं है साला। इधर सात सात दिन से हम लोग उसके पीछे पड़े, दिमाग की माँ बहन हो गई मेरी खुद की, खींच दी मेरे नस, दिमाग की नस खींच डाली उस आदमी ने। पर ऑथेंटिक आदमी है, पूरी तहकीक करने के बाद हमने पता लगा लिया कि भाई फुल ऑथेंटिक है। इमाम साहब से भी मिला दी, सी टाइप के इमाम साहब ने बोला भाई मुस्तहिक है, दे दो, ज़कात है, लिल्ला है, जो है दे दो, ख़त्म करो बात। तो प्लीज़ करो, कुछ ना कुछ करो, किसी गरीब की मदद करना ज़रूरी है। सलाम।